हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में यूज़फुल काम आने वाले टिप्स और ट्रिक्स लेकर के आई हूँ। क्या क्या टिप्स हैं ये देखने के लिए चैनल पर बने रहें। चलिए देखते हैं पहला टिप्स क्या है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी, यहाँ पे मैंने लिया है नींबू। आजकल तो गर्मियों के टाइम में डेली ही नींबू यूज होता है, चाहे हम मतलब नींबू का पानी बनाते ही हैं या फिर आप सब्जी के लिए कैसे भी यूज कर रहे हैं। तो आपको इसमें से रस किस तरीके से, आसान तरीके से जितना भी इसके अंदर रस रहता है आप निकाल सकते हैं बिना किसी मेहनत के। नहीं तो हम जब इसे कट करके निकालते हैं काफ़ी सारा नींबू के अंदर ही रह जाता है, सारा रस नहीं निकलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं हथेली से इसे थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस कर लें और इस तरीके से जब तक आपको प्रेस करना, जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट जैसे नहीं हो जाएगा, आप दबा करके देखेंगे तो थोड़ा सॉफ्ट लगेगा, तो आपको उतना ही करना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसे प्रेस कर लिया है। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना सारा रस निकलेगा। आप चाहो तो इससे निकाल सकते हैं अगर आपके पास में ये है, और आप मतलब बिना इसके भी निकाल सकते हैं। तो मैं आपको दोनों तरीके से निकाल करके दिखाती हूँ कि एक ही नींबू से आपका कितना सारा रस निकल के तैयार हो जाएगा, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। छिलके में बहुत सारा रस रह जाता है, अच्छे से नहीं निकल सकता है। तो यहाँ आप ये देखिए, मैं बिल्कुल हल्के हाथ से ही इसे प्रेस करके छिलके में निकाल रही हूँ। आधा नींबू का रस ही है ये, बस देख सकते हैं आप, मैंने अभी आधे नींबू से ही निकाला है, कितना सारा रस निकल के तैयार हुआ है। और अभी इसमें काफ़ी सारा है तो मैं उसे बाद में इसी तरीके से निकाल लूँगी और मैं आपको इससे भी निकाल करके दिखाती हूँ। जैसे भी आप चाहें हाथ से निकालें चाहे इससे निकालें, दोनों से बराबर मात्रा में ही आपका जो नींबू है उससे रस निकल जाएगा, जितना भी छिलके में था बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। ये देख सकते हैं मैंने सिर्फ एक नींबू से ही रस निकाला है। ये सिर्फ और सिर्फ जब मैंने कट करने से पहले थोड़ा सा आप हथेली से उसे प्रेस कर लोगे तो इसमें रस बिल्कुल वेस्ट नहीं होता है। आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो आपको कैसी लगी ये टिप्स ज़रूर बताएं। तो यहाँ पे मेरा टिप्स है मेहंदी को लेकर के। तो यहाँ पे मैंने मेहंदी को रात भर पानी में मिक्स करके रख दिया था। अब मैं सुबह में इसे बालों पर लगाने से पहले आपको एक टिप्स बताऊंगी, जिससे कि आपके बालों में होता है ना कभी डैंड्रफ वगैरह, रूसी वगैरह रहती है, बिल्कुल नहीं रहेगी। मेहंदी लगाने से पहले आप इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। तो क्या चीज़ है वही मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है आधा नींबू, क्योंकि मेहंदी बहुत ज़्यादा नहीं थी, आधा नींबू का ही मैंने रस लिया है। आप चाहो तो अगर ज़्यादा मेहंदी आपने भिगो करके रखी है तो आप एक नींबू पूरा यूज़ कर सकते हैं। नींबू को अच्छे से मिक्स कर दें। आपको नींबू तभी ऐड करना है जब आप मेहंदी बालों में लगाने वाले हैं, और रात भर पानी में भिगो कर तो सब रखते ही हैं, तभी अच्छा कलर भी आता है।
और नींबू को अच्छे से मिक्स कर दिया और मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, सिर्फ सिंपल पानी मैं मिक्स मतलब भिगो करके रखा था शाम को, रात को मैंने सोने से पहले। अब सुबह में नींबू ही ऐड करना है बस, क्योंकि इसमें बहुत नुपर मेहंदी है, ये नुपर मेहंदी जो आती है उसमें सारी चीज़ें मिक्स होती हैं, ज़्यादा कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं रहती। मैं तो नहीं करती हूँ, आप में से कोई करता है तो कर सकता है। नींबू को मिक्स करने के बाद में आपको एक टिप्स मैं वो भी बताऊंगी कि जब आप इस मेहंदी को अपने बालों में लगा लेते हैं तो आपको सिर्फ इसे दो ढाई घंटे तक ही रखना है, उससे ज़्यादा आप अपने बालों पर इस मेहंदी को न न रखें। होता है ना कभी हम वेट करते हैं कि अच्छे से हमारी मेहंदी सूख जाए एकदम तभी हम मतलब हेयर वॉश करें, ऐसा नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं, ज़्यादा टाइम तक मेहंदी को बालों पर लगा करके रखते हैं तो आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटेंगे भी, रूखे भी हो जाते हैं, बेजान से हो जाते हैं। तो मेहंदी सूखे या ना सूखे, सिर्फ उसे दो ढाई घंटे तक ही, दो घंटे भी काफ़ी रहते हैं जितना।
तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ अरबी की सब्ज़ी। तो मैं किस तरीके से बनाती हूँ वही मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो अरबी को मैंने एक सीटी लगा करके बॉईल कर लिया था। सिर्फ एक सीटी में ही अच्छे से अरबी बॉईल हो जाती है। छिलका हटाकर कट कर लिया है। और यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है, उसे अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे अजवाइन, क्योंकि अजवाइन में ही बहुत अच्छी बनती हैं, टेस्टी भी बनती हैं अरबी की सब्ज़ी। जीरा वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है और थोड़ा सा हींग, और इसमें प्याज लहसुन कुछ भी नहीं जाता है, मैं तो नहीं डालती हूँ, आपकी मर्ज़ी है डाल सकते हैं। उसके बाद कटी हुई हरी मिर्च, एक टमाटर को बारीक कट कर लिया था और टमाटर के साथ ही सारी जो सूखे मसाले होते हैं बेसिक से वही सारे इसमें ऐड कर देंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर, थोड़ा सा सब्जी मसाला। अब सारी और इसमें हम ऐड करेंगे नमक, जिससे कि हमारा मसाला अच्छे से पक जाए जल्दी से। तो पहले मैंने इसमें थोड़ा सा ऐड किया है पानी, जिससे कि मसाले जलें भी ना और अच्छी सी एक ग्रेवी मतलब अच्छी सा बन के मसाला तैयार हो जाए। उसके बाद इसमें मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक ऐड करने से मसाला भी अच्छे से पकता है। और ये टिप्स होती है आ, मसाले को पकाने की। जब भी आप टमाटर डालें पकाने के लिए तो नमक ज़रूर डालें मसाले के साथ, जिससे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसे थोड़ी देर के लिए ढक दिया था। ढकने के बाद मसाला ये देख सकते हैं अच्छे से हमारा पक गया है, टमाटर भी एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इस टाइम पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं, बस मसाले के साथ अच्छे से पकाने से कसूरी मेथी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है सब्जी में, तो आप कैसे भी डाल सकते हैं। तो टमाटर को थोड़ा सा और अच्छे से मैश कर देंगे। उसके बाद जो हमने अरबी को कट किया था, बॉईल करके लिया था, उसको हम ऐड कर देंगे इसमें। अब हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे सारे मसाले में पहले, क्योंकि यहाँ पे मैं बना रही हूँ ग्रेवी वाली अरबी की सब्ज़ी।
तो आपको अगर सूखी बनानी है तो आप इसे थोड़ा सा पका मतलब मिक्स करने के बाद ढक दें, उसके बाद आप इसके सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी। बट मैं इसे, मुझे मतलब मेरे घर में सबको ग्रेवी वाली ही अच्छी लगती है, सूखी सब्ज़ी कम खाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा गिलास पानी ऐड किया है। आपको पानी ऐड करना है इसमें गर्म। कोई भी इस तरीके की जो सब्ज़ी बनाते हैं उसमें गर्म पानी ही ऐड करें, क्योंकि पहले से बॉईल की हुई है अरबी तो पकने में टाइम नहीं लगेगा। मैंने इसे एक दो मिनट के लिए ढक करके पका लिया है। ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनके एकदम से तैयार है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जैसी आपको पसंद है, गाढ़ा पतला वैसे सब्ज़ी आप आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। खाने में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और मतलब ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इसमें बनाने में।
तो यही थी मेरी आज की टिप्स, कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसमें से आपको कोई सी भी टिप्स अच्छी लगी है या ख़राब लगी है कमेंट करके बता सकते हैं। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching, bye.